वेल, दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप लोगों का हमारे चैनल में। आज के इस सक्सेस मंत्र एपिसोड में बात करने वाले हैं, नॉलेज लेने वाले हैं। जैसे कि मैंने आपको मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि आपको मैं ये बताने वाला हूं कि प्लान दिखाते समय आपको प्रोडक्ट के ऊपर ज़्यादा ध्यान दे करके, यानी कि प्रोडक्ट के ऊपर फोकस करना चाहिए या फिर प्लान के डिटेल्स के ऊपर फोकस करना चाहिए। आपके प्रोस्पेक्ट को आप कैसे पहचानेंगे कि उसको प्रोडक्ट अच्छा लग रहा है या फिर प्लान अच्छा लग रहा है, आपको क्या करना चाहिए, कैसे करना चाहिए, सारा डिटेल्स प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस से जो चीज़ मैंने महसूस किया है वो सारा चीज़ मैं आपके साथ आज शेयर करने वाला हूं। तो बहुत ही खास वीडियो है, वीडियो में आखिर तक जरूर से जरूर बने रहिएगा। तो आज के टॉपिक के ऊपर जाने से पहले आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा, जो पिछला वीडियो मैंने अपलोड किया था उस वीडियो को अगर आपने देखा नहीं है तो इस वीडियो को कृपया स्किप कीजिए। थंबनेल आपको नजर आ रहा है, उस वीडियो को देखिए। उस वीडियो को देखने के बाद में इस वीडियो में आइए, क्योंकि अगर डायरेक्टली आप इस वीडियो को देख रहे हो तो हो सकता है कि आपको थोड़ा सा यहाँ पर प्रॉब्लम हो। और इस वीडियो का जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है, तो आपका काम मैं आसान कर रहा हूं। तो जाइए डिस्क्रिप्शन से पहले उस वीडियो को देखिए, बाद में इस वीडियो को देखिएगा। तो Network Marketing के फील्ड में सबसे अहम हिस्सा होता है आपका प्लान शो। कोई भी कंपनी आप ज्वाइन करते हो, सबसे पहले जो चीज आपको बोला जाता है करने वो होता है इनविटेशन करो, लोगों का लिस्ट बनाओ, फिर धीरे धीरे स्किल डेवलप करो, प्लान शो करो। और प्लान शो के ऊपर सब कुछ डिपेंड करता है। जब भी आप किसी के पास प्लान शो करने पहुंचते हो तो वहां पर आपको हंड्रेड परसेंट जो है पॉजिटिव रिजल्ट की आशा आप रखते हो, लेकिन ऐसा हो नहीं पाता है। देखिए, हर कोई इस बिजनेस को करने के लिए आपके सामने नहीं आएगा, या फिर आप जिसके पास भी पहुंच रहे हो वो तैयार नहीं बैठा है कि हाँ ये बंदा मेरे पास आएगा और मैं धड़ाक से जो है ये बिजनेस ज्वाइन कर लूंगा। हर कोई ये बिजनेस ज्वाइन करने के लिए आपके साथ नहीं जुड़ता है, या फिर आप जिसके पास जाते हो हर कोई इस बिजनेस को ज्वाइन करने वाला नहीं है। अगर आप Network Marketing में थोड़ा बहुत समय दे चुके हो तो ये बात आपको भी पता होगा। लेकिन आज बात करने वाले हैं कि जब आप किसी को प्लान दिखाते हो तो प्लान के ऊपर ज़्यादा फोकस करेंगे या फिर प्रोडक्ट के ऊपर ज़्यादा फोकस करेंगे। अब Network Marketing का ये एक बहुत बड़ा सिद्धांत है और मैं भी इस सिद्धांत को मानता हूं कि नेवर प्री जज पीपल। जो भी लोगों के पास आप पहुंच रहे हो उसको कभी प्री जज मत करो। अच्छे से समझिए स्टेटमेंट को, नेवर प्री जज your prospect, यानी कि आपके प्रोस्पेक्ट को आप प्री जज मत कीजिए। कौन से चीज के लिए प्रीजज नहीं करेंगे?
अच्छे से समझिए कौन से चीज़ के लिए प्रीजज नहीं करेंगे, वो बिजनेस करेगा या नहीं करेगा, उसको इस बिजनेस की ज़रूरत है या नहीं है, मुझे उसके पास पहुंचना चाहिए अपॉर्चुनिटी लेकर या नहीं जाना चाहिए। ये द्वंद्व में आपको फंस करके नहीं रहना है। तो जब आप लिस्ट बनाते हो, आपका जब मेमोरी जो अगर लिखते हो या फिर लोगों का लिस्ट बना रहे हो, तब ये मत सोचो, तब जजमेंट मत करो कि इसका नाम मैं लिखूं या ना लिखूं, इसके पास तो बहुत पैसा है, ये तो बिजनेस नहीं करेगा, ये तो ऑलरेडी बहुत से अच्छे प्रोडक्ट्स यूज कर रहा है, हमारे प्रोडक्ट्स यूज क्यों करेगा। तो ये सारे जजमेंट मत करो। लेकिन जब आपके सामने प्रोस्पेक्ट बैठा हुआ है, जब वो समय आ चुका है कि आप प्लान शो कर रहे हो, तब आपको डिसीजन लेना पड़ेगा, तब जजमेंट आपको करना ही पड़ेगा। अगर आप जजमेंट नहीं कर पाओगे तो आपका जितना भी एफर्ट्स है उसका रिजल्ट जो है हंड्रेड परसेंट आपको नहीं मिल पाएगा। आपके एफर्ट्स के मुताबिक आपको रिजल्ट नहीं मिलेगा। किसको प्लान दिखाना है नहीं दिखाना है ये चीज मत सोचिए, आपके प्रोस्पेक्ट को प्रीजज मत कीजिए, लेकिन प्लान दिखाते समय जजमेंट आपको करना ही होगा। देखिए यहाँ पर कुछ Tips मैं आपको बताने वाला हूं जिससे आपको पता चल जाएगा कि आपका जो प्रोस्पेक्ट है वो प्रोडक्ट के माध्यम से आपके पास आने वाला है या फिर वो प्लान के माध्यम से आपसे जुड़ने वाला है। नंबर वन, जब भी आप प्लान दिखा रहे हो या फिर प्रोडक्ट को डिस्क्राइब कर रहे हो, डेमोन्स्ट्रेशन दिखा रहे हो, क्लोजली बहुत करीब से जो है आपको एक्सप्रेशन देखना है, आपका जो प्रोस्पेक्ट है उसका एक्सप्रेशन देखना है। देखिए कि कब वो इंटरेस्ट नहीं ले रहा, कब वो इंटरेस्ट ले रहा है, कब उसके चेहरे पर जो है मुस्कान आती है या फिर कब वो सीरियस हो जाता है, कब उसका फेशियल एक्सप्रेशन जो है सीरियस हो जाता है। ये फेशियल एक्सप्रेशन को आपको देखना है और फेशियल एक्सप्रेशन को देख करके आपको पता चल जाएगा कि प्लान दिखाते समय उसके चेहरे पर चमक है या फिर प्रोडक्ट को डिस्क्राइब करते समय उसके चेहरे पर चमक आ रही है, वो किस में इंटरेस्ट ले रहा है, ये चीज़ आपको फाइंड आउट करना होगा। आप अपना काम करते रहिए, प्लान दिखाते रहिए, प्रोडक्ट के बारे में बताते रहिए, लेकिन उसके बीचों बीच जो है आपका प्रोस्पेक्ट जो आपके सामने बैठा है उसके फेशियल एक्सप्रेशन को कैच करना पड़ेगा। तो ये नंबर वन पॉइंट है। नंबर टू, इस पर भी ध्यान दीजिए कि आपका जो प्रोस्पेक्ट है वो किस चीज से रिलेटेड क्वेश्चंस आपको पूछ रहा है। अब देखिए, आपका प्रोस्पेक्ट अगर प्लान के अंदर से ढूंढ ढूंढ के अपना डाउट क्लियर करना चाहता है, आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है, यानी कि वो प्लान के लिए इंटरेस्टेड है, या फिर आपका प्रोस्पेक्ट अगर आपको प्रोडक्ट के बारे में ज़्यादा नॉलेज मांग रहा है, ज़्यादा क्वेश्चंस पूछ रहा है, तो वो प्रोडक्ट के लिए जो है इंटरेस्टेड है। तो जब भी कभी प्रोस्पेक्ट आपको क्वेश्चंस पूछ रहा है तो 100% प्रिपेयर होकर के जाइए कि आप सारा डाउट जो है ऑन the spot clear कर सको। तो इसके लिए नॉलेज की ज़रूरत होती है। तो अपनी कंपनी की हर एक प्रोडक्ट के बारे में नॉलेज और प्लान के बारे में भी 100% नॉलेज जो है आपके पास होना चाहिए। तो यहाँ पर आपको देखना पड़ेगा, listen to your own heart, अपने दिल की सुनो। मैं हमेशा बताता हूं अपने वीडियोस में, ये मेरा तजुर्बा है कि इमोशनली कनेक्ट होकर के अगर बिजनेस को करते हो ना तो ये बिजनेस में बहुत आगे जाते हो आप। किसी के साथ भी अगर इमोशनली कनेक्ट हो जाते हो आप, तो वो भी आपके साथ इमोशनली कनेक्ट हो जाता है और वो भी आपके साथ जो है चलने के लिए तैयार हो जाता है, दौड़ने के लिए तैयार हो जाता है। ये इमोशन का ही बिजनेस है, इमोशन बहुत जरूरी है ये बिजनेस में। तो आपका जो प्रोस्पेक्ट है, आप देखिए कि कौन से चीज़ के ऊपर वो आपको क्वेश्चंस पूछ रहा है, प्लान के रिगार्डिंग या फिर प्रोडक्ट के रिगार्डिंग वो पूछ रहा है। सारा डाउट जो है ऑन the spot clear कीजिए। और जैसे ही आपको पता चल जाता है कि ये प्लान के लिए जो है ज़्यादा इंटरेस्ट ले रहा है, तो अच्छे से जो है प्लान के ऊपर फोकस कीजिए। इसका मतलब ये नहीं कि प्रोडक्ट को बिल्कुल नेगलेक्ट ही कर देंगे, प्रोडक्ट भी नहीं दिखाएंगे, ठीक है। आपको प्रोडक्ट भी दिखाना है, लेकिन जिसमें वो इंटरेस्ट ले रहा है, जिसमें वो अच्छे से जो है अंदर घुस के आपका बात सुन रहा है, पूरा जो है कॉन्सेंट्रेट करके आपको सुन रहा है, वो एक्सप्रेशन आपको कैच करना है और वही चीज़ उसको अच्छे से समझाना है। अब, अब तक जो भी चीज़ मैंने आपको बताया, एक इंडिविजुअल को प्लान दिखाते समय ये चीज़ आपको करना है, ये चीज़ मैंने बताया। लेकिन मान लीजिए आपके सामने अगर कोई कपल बैठे हैं, यानी कि हस्बैंड वाइफ दोनों बैठे हुए हैं, या फिर जिसको आप प्लान दिखा रहे हो उसके साथ उसके रिलेटिव्स बैठे हुए हैं, या फिर फैमिली मेंबर्स बैठे हुए हैं, उसके फ्रेंड या फिर उसके कॉलीग्स बैठे हुए हैं, यानी कि आप मल्टीपल लोगों को एक साथ में प्लान दिखा रहे हो, तब आप क्या करेंगे? प्लान के ऊपर ज़्यादा ध्यान देंगे या फिर प्रोडक्ट के ऊपर ज़्यादा ध्यान देंगे? ये दुविधा वाली बात हो गई ना। चलिए इसको सिंपल लैंग्वेज में आपको समझा देता हूं कि यहां पर आपको क्या करना है। ऐसे ऐसे Tips आपको बताता हूं कि आप चुटकियों में जो है हर किसी का अट्रैक्शन का पॉइंट बनोगे और हर किसी के दिल को जीत लोगे। तो आपको यहां पर क्या करना है, हर किसी का एक्सप्रेशन देखिए। मान लीजिए आप एक कपल को बिजनेस दिखा रहे हो, प्लान दिखा रहे हो, तो बोथ हस्बैंड एंड वाइफ दोनों का एक्सप्रेशन को कैच कीजिए और वहां पर आपको थोड़े से एक्स्ट्रा डेमो दिखाना चाहिए। क्योंकि देखिए ये मेरा एक एक्सपीरियंस है कि जब आप किसी को प्लान दिखाते हो, जब आप उसको डेमोन्स्ट्रेशन देते हो, प्रोडक्ट डेमो जब देते हो, तो उनका जो है दिमाग घूम जाता है। क्योंकि ऐसे ऐसे एक्सपेरिमेंट, ऐसे ऐसे चीज़ आप जो है रियल में करके दिखाते हो, ऐसे ऐसे कंपैरिजन आप दिखाते हो जो कि वो कभी सपने में भी इमेजिन नहीं कर सकते हैं। उन्हीं के घर से एक प्रोडक्ट उठाते हो, उस प्रोडक्ट के साथ में अपना प्रोडक्ट को कंपेयर करते हो, डिफरेंशिएट करके आप क्वालिटी में डिफरेंस दिखाते हो उनको कि वो कैसे क्वालिटी का प्रोडक्ट यूज कर रहे हैं, इवन बेटर प्राइस दे रहे हैं, और यहाँ पर जो है कम प्राइस में और भी अच्छे प्रोडक्ट्स अवेलेबल है। तो ये चीज़ आप डेमोन्स्ट्रेशन करके दिखाते हो और कोई भी बंदा आपके सामने बैठा हो, प्लान दिखाते समय वो जितना सीरियसली देख रहा है उससे ज़्यादा सीरियसली प्रोडक्ट को वो देखेगा जब आप डेमोन्स्ट्रेशन दिखाओगे। जब आप कैटलॉग दिखाओगे तब नहीं, जब आप डेमोन्स्ट्रेशन दिखाओगे तब। तो अगर आपके प्लान शो पैकेज में जितना भी टाइम आप लेते हो, 40 मिनट, 45 मिनट, 1 घंटा, जितना टाइम में आप प्लान शो करते हो, वहां पर मैनेज करना होगा आपको कम से कम जो है 2 या 3 डेमोन्स्ट्रेशन एक्स्ट्रा आपको दिखाना पड़ेगा। और जो है आपको देखना है कि आप कौन से कैटेगरी के लोगों को प्लान या फिर डेमो दिखा रहे हो और आपके साथ जुड़ने वाला कौन है। ऐसा तो नहीं है कि आपके सामने जो छः लोग बैठे हुए छः के छः लोग ज्वाइन करेंगे आपके साथ, जुड़ेंगे आपके साथ। आप एक जन को प्लान दिखाने गए हो, बाकी पांच लोग उसके फैमिली मेंबर्स हैं, लेकिन उनके एज के रिगार्डिंग मान लीजिए उनके ओल्ड एज जो है उनके पेरेंट्स हैं, उनके पास में ग्रैंड पेरेंट्स बैठे हुए हैं या फिर उनके खुद के पेरेंट्स बैठे हुए हैं जिनका एज थोड़ा ज़्यादा है, तो आप वहाँ पर वैसे प्रोडक्ट का बात करो ना जिसका उनको ज़रूरत है, ठीक है। मान लीजिए उनके घर में जो लेडीज़ हैं बहुत ही अच्छे कपड़े पहनते हैं, उनको जो है अच्छे से मेकअप लेना अच्छा पसंद है, तो उनको कॉलर कॉस्मेटिक्स के ऊपर आप बात बताइए। अगर उनके घर में हेल्थ कॉन्शियस है लोग, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा साफ सुथरा है, अगर आपके सामने वो कुछ स्नैक्स वगैरह ला के रख रहे हैं और वो भी बहुत ही ज़्यादा अच्छे से गार्निश किया हुआ है, आपको पकड़ना है, आपको जो है समझना है सामने वाले का ज़रूरत क्या है, उस हिसाब से आपको बताना है कि तो आपको फूड सप्लीमेंट के बारे में बात करना है, एग्रीकल्चर के बारे में बात करना है, या फिर आपको कौन से प्रोडक्ट के बारे में उनसे बात करना है, ये चीज़ आपको फाइंड आउट करना पड़ेगा। तो कभी भी अगर कपल के सामने बैठे हुए हो या फिर एक फैमिली को प्लान दिखा रहे हैं तो वहाँ पर प्लान प्रेजेंटेशन अच्छे से कीजिए जैसा आपको करना है, सबके एक्सप्रेशन को ध्यान में रखिए, हर किसी का जो है क्वेश्चंस का आंसर दीजिए। और एक चीज़ का ध्यान रखिए कि वहाँ पर अगर कोई छोटा बच्चा यानी कि एडल्ट नहीं है वो, ठीक है, चौदह पंद्रह साल का भी हो या फिर सोलह साल का हो, सत्रह साल का हो, लेकिन एडल्ट नहीं है, थोड़ा सा कम उम्र का है, अगर वो भी कोई क्वेश्चंस बीच में पूछ रहा है तो आपका वहाँ पर उसको भी क्वेश्चन का आंसर देना आपका जो है ड्यूटी है। अगर आप उसको अंडर एस्टिमेट करोगे और ये चीज़ अगर उनके पेरेंट्स को पसंद नहीं आया तो वो आपके साथ रजिस्ट्रेशन नहीं करेंगे। तो जो भी ऑडियंस आपके सामने है हर किसी को संतुष्ट करके आपको प्लान प्रेजेंटेशन और डेमोन्स्ट्रेशन जो है करना पड़ेगा। अब यहाँ पर आपको मैं बताऊंगा ऐसा एक ट्रिक जो मैं खुद यूज़ करता हूँ और ये मैं अपने टीम में ही लोगों को बताता था, लेकिन मैं ये चीज़ फर्स्ट टाइम आज यूट्यूब में शेयर करने वाला हूं आप लोगों के साथ में। देखिए, आप लोग ये चाहते हो कि आपका जो प्रोस्पेक्ट है वो प्लान देखे, प्रोडक्ट डेमो भी देखे और आपके साथ वो बिजनेस के लिए जुड़ जाए, जिससे ये होगा कि वो बिजनेस के लिए जुड़ेगा तो बिजनेस भी करेगा, प्रोडक्ट भी यूज करेगा। तो आप यही चाहते हो। लेकिन कुछ केसेस में ऐसा होता है कि आपका जो प्रोस्पेक्ट है वो सिर्फ और सिर्फ प्रोडक्ट यूज करेगा, ऐसा आपको बताता है। तब क्या होता है कि वो रजिस्ट्रेशन तो कर लेता है लेकिन एज ए यूजर वो बिजनेस में इतना ध्यान नहीं देता है। कुछ लोग तो डायरेक्टली मना करते हैं कि मुझे बिजनेस करना ही नहीं है, और कुछ लोग जो है बताते हैं कि पहले हम प्रोडक्ट देखेंगे बाद में बिजनेस का सोचेंगे। ये दो चीज़ आपको सुनने मिलता होगा, लेकिन हर किसी का चांसेस बढ़ जाएगा कि वो आपके साथ बिजनेस में जुड़ जाएगा। आपको एक ट्रिक बता रहा हूं, आप क्या करेंगे, एक कूपन सिस्टम कीजिए, एक कूपन प्रिंट करवाइए जहां पर आप जो है अपने कंपनी का लोगो होगा और वहां पर लिखा होगा कि लकी कूपन।
ठीक है, लकी कूपन लिखा होगा, लकी यूजर कूपन या लकी कूपन, अच्छे से डिजाइन कीजिए एक छोटा सा कार्ड, आपके हिसाब से वहां पर कोड लिखिए। ठीक है, आप एक से सौ तक लिखो या फिर सौ से एक सौ, दो सौ तक लिखो, दो सौ से तीन सौ तक लिखो, तो हर एक कार्ड में एक कोड होगा। तो आप अगर सौ से दो सौ तक लिख रहे हो तो हंड्रेड नंबर वाला कार्ड आपके पास होगा, एक सौ एक नंबर वाला कार्ड भी आपके पास होगा। ठीक है, साथ क्या है, ये जो कार्ड होगा आपका, ये कार्ड आप लेकर के चलो। तो जब कोई आपके साथ प्रोडक्ट के लिए जुड़ेगा, जब एक यूजर के नाते से कोई आपके साथ जुड़ता है तो ये कार्ड आप उनको दो। जैसे ही आपके साथ कोई प्रोडक्ट के लिए जुड़ता है या फिर एज ए यूजर वो आपके साथ जुड़ना चाहता है, वो जो कार्ड है उसको दे करके आप ये बताएंगे कि सर इस कार्ड के ऊपर एक नंबर है, तो इस कार्ड का एक मैं फोटो खींच ले रहा हूं, और आप तुरंत ही एक फोटो क्लिक कीजिए, उस फोटो को उसको व्हाट्सअप नंबर मांगिए और व्हाट्सअप नंबर में सेंड कर दीजिए। तो ये कार्ड आप रखे रहिए सर, हमारा एक नेक्स्ट मीटिंग है, उस मीटिंग से पहले चौबीस घंटे पहले रेंडमली हम कुछ कार्ड चूज करेंगे। हमारे टीम में जितने भी लोग जुड़े होंगे, जैसे मान लीजिए इस हफ्ते अगर हमने दस लोगों को एनरोल किया है, फिर पचास लोगों को एनरोल किया है, तो उनमें से कुछ लोगों को हम गिफ्ट देने वाले हैं। अच्छा खासा जो है हमारे कंपनी से आपको गिफ्ट मिलने वाला है। तो ये चीज़ के लिए इस कार्ड को संभाल के रखिए और मैं एक फ़ोटो खींच लेता हूँ ताकि आपको मैं याद रख सकूँ। तो आप क्या करेंगे, वहाँ पर वो जो कोड होगा वहाँ पर उनका नाम लिखिए साइड में और उनको वो कार्ड दे दीजिए, फोटो खींच के उनको व्हाट्सएप में भेज दीजिए। अब जब आपका बिजनेस मीटिंग है, जब आप गेस्ट बुलाना चाहते हो, अब देखिए कुछ लोग ऐसे होते हैं जब आप उनको फर्स्ट टाइम प्लान दिखाओ तो उनका माइंड ओपन ही नहीं होता है। आप अच्छे से प्लान दिखाए हो, आप अपना हंड्रेड परसेंट दिए हो, आपका अपॉर्चुनिटी बहुत अच्छा है, सारा चीज़ आपको मालूम है, लेकिन उनका माइंड ओपन ही नहीं हुआ है। तो उनका माइंड कहाँ पे ओपन होता है? एक ब्रॉड प्लेटफॉर्म पे जाने के बाद ओपन होता है, जहाँ पर प्रोजेक्टर होता है, जहाँ पर अच्छे से जो है बहुत सारे लोग होते हैं, जहाँ पर क्लैपिंग्स होता है, जहाँ पर अच्छे से म्यूजिक सिस्टम होता है। तो आप क्या करोगे, जब आपका एक इवेंट है या फिर आपका plan presentation, business opportunity meeting वगैरह है, तब आप क्या करेंगे, चौबीस घंटे पहले उनको कॉल करोगे, तो कांग्रेस जताएंगे, उनको बताएंगे कि आपका नंबर निकला हुआ है सर, आपको अच्छा खासा गिफ्ट मिलने वाला है, कल ग्यारह बजे या दस बजे या नौ बजे यहाँ पर पहुंच जाना और अपना जो गिफ्ट है वो लेकर के चले जाना। तो वो जरूर से जरूर जो है अपना गिफ्ट लेने के लिए आएंगे ही आएंगे। अगर वो आपको बोलते हैं कि आप गिफ्ट घर में ला करके दो, तो आपको बताना है कि देखिए ये जो गिफ्ट है ये वहां पर प्रेजेंट लोगों को ही दिया जाएगा, अगर आप नहीं आओगे तो ऑन the spot किसी और को जो है ये असाइन कर दिया जाएगा। तो वो डेफिनेटली जो है आपके बिजनेस अपॉर्चुनिटी मीटिंग में आएंगे, वहां पर फिर से अच्छी तरीके से जो है प्लान को एडवांस तरीके से समझेंगे और वहां पर वो आपके साथ जो है बिजनेस करने के लिए भी जुड़ेंगे, क्योंकि वहां पर आप अकेले नहीं होगे। तो वहां पर जो है उनको सक्सेस स्टोरी सुनने मिलेगा, लोग कैसे सक्सेस हो रहे हैं, कैसे इसमें जुड़े हैं, लोगों का इनकम के बारे में पता चलेगा। तो धीरे धीरे क्या है उनका माइंड जो है ओपन होने लगेगा आपके अपॉर्चुनिटी के लिए। लोगों का शुरुआत प्रोडक्ट से होगा, लेकिन अपॉर्चुनिटी की तरफ खुद ही खुद वो खींचा चलाएगा।
ये चीज़ बहुत ही कारीगर है, मैं खुद यूज़ करता हूँ, तो डेफिनेटली जो है इसको आजमाएं। और अगर आपको पसंद आया है ये ट्रिक तो डेफिनेटली जो है मुझे बताइए कमेंट सेक्शन में कि वीडियो आपको कैसा लगा। और एक चीज़, वीडियो का अगर आपने आखिर तक देखा है तो कंप्लीट बोल करके जो है कमेंट कर दीजिएगा, जिससे हमें भी पता चलेगा कि कंटेंट आपको अच्छा लगा है, आपने शुरू से लेकर के एंड तक वीडियो को देखा है। अगली बारी आपके साथ फिर से मुलाकात होगा। इस वीडियो को ढेर सारा प्यार दीजिए, अपने वर्किंग इंजन्स के साथ वीडियो को शेयर कर दीजिए, यानी कि अपने टीम के लोगों के साथ इस वीडियो को जरूर से जरूर शेयर कीजिए। बहुत ही छोटा सा काम है लेकिन स्मार्ट वर्क है, बिल्कुल ये स्मार्ट वर्क है, तो जरूर से जरूर शेयर का बटन दबाएं, उनको व्हाट्सएप में, मैसेंजर में ये वीडियो भेजे ताकि वो भी जो है क्रिएटिव हो सके, स्किल्ड हो सके। अगली बारी आपके साथ फिर से मुलाकात होगा ऐसे ही डिजिटल माध्यम से। तब तक के लिए ढेर सारा बिजनेस कीजिए, खुश रहिए, अपना ख्याल रखिए। नमस्कार।